नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। जापान में चमत्कार, टक्कर से आग का गोला बना विमान, रनवे पर 200 मीटर दौड़ा, सभी तीन सौ उनासी यात्री सुरक्षित। लोकसभा चुनाव की तैयारी शुरू, राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के बाद 25 मार्च तक भाजपा का अभियान। अडानी हिंडनबर्ग आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला, नए कानून को लेकर केंद्र सरकार व ट्रांसपोर्टर्स के बीच सहमति। हिट एंड रन का नया कानून फिलहाल लागू नहीं होगा। ट्रक ड्राइवर काम पर लौटे। खंडवा के स्कूल गेट पर मिला धमकी भरा खत। 26 जनवरी को स्कूल और सात राज्यों में ब्लास्ट, पीएम को मारने की साजिश। जम्मू कश्मीर सुरक्षा बैठक, शाह ने कहा लोकल इंटेलिजेंस मजबूत करे। जापान में भूकंप से 55 लोगों की मौत, हजारों इमारतें ढही। श्रीरंगम मंदिर के रंग और कोलम कला का संगम है त्रिची एयरपोर्ट। पीएम ने किया 1100 करोड़ की टर्मिनल बिल्डिंग का लोकार्पण। अमेरिका में कैलिफोर्निया समेत तीन राज्यों में गन सेफ्टी का नया कानून। दक्षिण कोरिया में विपक्षी नेता पर चाकू से हमला, एयरलिफ्ट कर सोल भेजा। राजस्थान में अजमेर शरीफ दरगाह के पास इमारत गिरी, अफरा तफरी मची। इजराइल का ड्रोन हमला, हमास का डिप्टी लीडर सालोह अरोरी मारा गया। अमेरिका के जवाब में ईरान ने भी लाल सागर में जंगी जहाज उतारा। चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति समिति में चीफ जस्टिस को शामिल करने की मांग। अमेरिका में घुसने के लिए एजेंटों को 80 लाख देने पर सहमत थे गुजराती, सीआईडी ने कहा। दिल्ली एनसीआर के अलावा मेट्रो किसी और शहर में एक तिहाई भी नहीं भर रही। नशे की फसल के लिए हिंसा की आड़, अफीम की फसल हथियाने के लिए म्यांमार के चीन कुकी कर रहे हैं हमले। एलन मस्क के एक्स की वैल्यू इकहत्तर प्रतिशत तक घट गई। तिरुपति में वेंकटेश्वर मंदिर को 10 दिन में 40 करोड़ रुपए का चढ़ावा मिला। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।